नमस्कार प्रिय साथियों, SR Group Passion Education में आप सभी का स्वागत है। तो मित्रों, ये पहला वीडियो है जो अपने चैनल द्वारा प्रेषित किया गया था और आज मित्रों ये एक लाख से ऊपर मेंबर के पास में पहुंच चुका है, यानी एक लाख से ऊपर व्यू आ चुके हैं। ये पहला वीडियो है जिसमें इतने ज़्यादा व्यू आए हैं। खुशी देखिए मित्रों मिलती है जब भी कोई कार्य करते हैं अपन और उसमें सफलता मिलती है तो अवश्य ही खुशी मिलती है। वीडियो आप लोगों ने देखा होगा तभी इतना आगे गया है, अगर नहीं देखा होता तो मित्रों यूट्यूब इसको रोक लेता। यूट्यूब में यही है, जितना देखते हैं उतने ही ज़्यादा लोगों के पास में पहुंचाता है वीडियो को। आपने कमेंट किए, लाइक किया, तभी ये हो पाया है मित्रों। इसके लिए आप सभी को दिल से धन्यवाद। कुछ लोगों ने गलत कमेंट भी किए। देखिए मित्रों, कर सकते हैं, सबका अलग-अलग मिजाज होता है। हमारा देखिए समझाना फर्ज है, अगला समझता है नहीं समझता है वो उस पर निर्भर करता है। कोई सवाल है इस प्रकार का हो जिसमें दिक्कत आ रही हो, समझ से बाहर हो, ऑब्जेक्शन हो, तो आप उठा सकते हैं, लेकिन जो बोलने का तरीका है वो बिल्कुल सही होना चाहिए मित्रों। रिस्पेक्ट होनी चाहिए, शालीनता होनी चाहिए। फिर भी जैसा भी कमेंट किया मैंने सभी का एक्सेप्ट किया, उनको जैसा कमेंट था उसी अनुसार उनको जवाब दिए। अब देखते हैं ये वीडियो क्या था मित्रों, इतने ज़्यादा व्यू आए हैं इसमें। इसमें सवाल थे मित्रों, पहला सवाल मैंने दिया था, नींबू के साथ क्या खाने से इंसान मर भी सकता है? मर भी सकता है, यानी इसमें कोई निश्चित नहीं कहा गया है कि मरेगा ही व्यक्ति, मर भी सकता है, यानी पॉइजन का कारण बनता है। अब बहुत सारे मेंबर हैं, उन्होंने यही मान लिया कि अगर नींबू के साथ में पपीता खाया तो वास्तव में ही मर जाएगा। ऐसा नहीं है, लेकिन कुछ एक व्यक्तियों के साथ में ये संभावनाएं बनी रहती हैं मित्रों, ऐसा हो सकता है। पपीते के साथ में अपन आगे जानेंगे ऐसा होता क्यों है, क्या कारण है इसका, इसीलिए ये वीडियो आज अपलोड कर रहा हूँ। ये पहला सवाल था, इसका मैंने आंसर बाकायदा बताया है वीडियो में। और दूसरा जो क्वेश्चन था वो आप सभी के लिए था कि आप इसका उत्तर दें, किस जीव के जीभ में दांत होते हैं। अब कुछ एक व्यक्तियों ने, कुछ एक मेंबर ने यह कहा कि फालतू सवाल किए जा रहे हैं। बिल्कुल नहीं किए जा रहे हैं मित्रों। जिन सवालों के हमारे पास में सबूत होते हैं, प्रूफ होते हैं, वही सवाल प्रेषित करते हैं। सोशल मीडिया है, हर जगह वीडियो जाता है मित्रों। ऐसे तो फिर बनावटी सवाल होंगे तो कोई भी प्रेषित कर देगा, फिर फिर ऑब्जेक्शन आएंगे ज़्यादा से ज़्यादा, तो ऐसा नहीं कर सकते हैं।
साधारण तो नहीं थे सवाल जीके ट्रिक के, और ये जो वीडियो है उसका वॉलपेपर था, बहुत ही साधारण वॉलपेपर। इसमें गहरे रंग में ये लिखा गया था, नींबू के साथ क्या खाने पर व्यक्ति मर भी सकता है। 170 लोगों ने कमेंट किया है, लाइक यहाँ पर शो नहीं हो रहे हैं, बहुत सारे 2000 से ऊपर लाइक हैं। और देखिए मित्रों, इसमें जो व्यू आए हैं वो देखिए, ये देख रहे होंगे आप स्क्रीन पर, एक लाख आठ हज़ार छः सौ छिहत्तर व्यू आ चुके हैं। और ये समय भी होगा इसमें, ये समय है देखिए दो बज के तिरपन मिनट पर ये स्क्रीनशॉट लिया गया है। और इसके बाद में प्रति घंटे दो तीन हज़ार व्यू आ रहे हैं इसमें। रियल टाइम में देखिए तीन बज के चार मिनट पर ये स्क्रीनशॉट लिया गया है साठ मिनट का, जिसमें दो हज़ार नौ सौ तैंतालीस व्यू आ रहे हैं। प्रूफ है, कोई भी झूठ नहीं बोला जा रहा है, साठ मिनट अगो। और अब उन सवालों के जवाब भी जान लेते हैं मित्रों। पहला सवाल था, नीम, किस नींबू को किस जो फल है उसके साथ में नहीं खाना चाहिए या मृत्यु भी हो सकती है। तो नींबू और पपीते के साथ में सेवन टॉक्सिक हो सकता है, इससे एनीमिया और हीमोग्लोबिन के स्तर में असंतुलन की समस्या हो सकती है। हीमोग्लोबिन जो आपके रक्त में होता है मित्रों, उसमें गड़बड़ी हो सकती है, असंतुलन की समस्या हो सकती है। और एक रोग है एनीमिया, वो हो सकता है। इसलिए यह सलाह दी जाती है कि इस कॉम्बिनेशन में पपीता ना खाएं। पपीता खाने के बाद खट्टे फल जैसे संतरा, मौसमी, कीवी, टमाटर खाने से भी परहेज करना चाहिए। ये कितना उचित है मित्रों? ज़्यादातर जो भी व्यक्ति है पढ़ा हुआ है वही प्रेषित करता है, ये दे रखा है, और जो एक्सपर्ट हैं वही बता सकते हैं सत्य क्या है। इसीलिए मैंने जो क्वेश्चन किया था उसमें यह भी लिखा था कि इनका सेवन करेगा तो मर भी सकता है, मैंने ये नहीं लिखा कि मरेगा ही। तो ये थोड़ा सा समझने वाली बात है। ज़्यादा डिटेल तो एक्सपर्ट जो होते हैं इनके डॉक्टर वगैरह उनको ही पता है, अपन तो सिर्फ पढ़ते हैं जहाँ से भी जो भी टॉपिक किताबों के माध्यम से हाथ में आते हैं। और दूसरा सवाल था मित्रों, किस जीव की जीभ में दांत होते हैं? सवाल ऐसे ही नहीं किया गया है। ये जीव है मित्रों हंस के जैसा ही है, हंस के जैसा ही जीव है, और इसका नाम है गिज हंस बोलते हैं इसको, गिज हंस। तो ये सवाल भी उचित है हमारा। कोई हाथी बता रहा है, कोई सर्प बता रहा है, कोई लोइन बता रहा है, लेकिन इसका राइट आंसर ये होगा मित्रों, गिज हंस है। इसकी जीभ में दांत होते हैं, ये देख सकते हैं आप डायग्राम में।
तो ये वीडियो आगे गया आप सभी की वजह से, इसलिए धन्यवाद देने के लिए और उन दो क्वेश्चनों के जवाब देने के लिए ये वीडियो बनाया गया है। जरा सा भी अच्छा लगे तो मित्रों लाइक करना, अपने मित्रों के साथ में शेयर करना और चैनल के साथ में लगातार यूं ही बने रहें, सपोर्ट करें मित्रों। सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी कर लें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो, नई जानकारी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।